Hey guys, my name is Anuradha. Welcome to our channel GK Guidance and Knowledge. Happy morning to all of you. मुझे गिलहरी बहुत ही ज़्यादा क्यूट लग रही थी। आपका इसके बारे में क्या ख्याल है? तो चलिए आज का हमारा क्वेश्चन शुरू करते हैं। पर्यावरण नियामकों और सरकार को प्रकृति के मूल्य को समझने की ज़रूरत है। आज की हमारी कोटेशन है, अपने आप को खोजने का सबसे अच्छा तरीका है कि अपने दूसरों की सेवा में खुद को खो दो। महात्मा गांधी जी ने ये कहा था। आज का हमारा क्वेश्चन है, environment रेगुलेटर तभी काम करेंगे जब government वैल्यू समझेगी नेचर की, हमारी प्रकृति की। इसके बारे में हमें कमेंट करना है। हम एक कोटेशन दे रहे हैं, environment नेसेसरी फैक्टर है ह्यूमन के सर्वाइवल के लिए, क्योंकि अगर environment नहीं होगा, अगर यहाँ कोई environment नहीं होगा तो यहाँ पे कोई ह्यूमन भी नहीं हो सकता। हम इंट्रोडक्शन शुरू करते हैं। environment रेगुलेटर क्या है? वो पर्सन होते हैं जो असेसमेंट करते हैं environment और डेवलपमेंट के बीच में और उनके इम्पैक्ट के ऊपर, और अपनी ड्यूटी तभी निभाएंगे जब government अंडरस्टैंड करेगी नेचर की वैल्यू को। इश्यूज़ क्या क्या हैं? एक्सपर्टीज़ की कमी देखने को मिलती है, असेसमेंट भी अच्छे से नहीं होता है, डाटा गलत प्रेजेंट किया जाता है और सेल्फ असेसमेंट की जाती है कंपनीज़ के द्वारा जो कि प्रॉपरली नहीं की जाती है। ज़्यादा फोकस होता है डेवलपमेंट के ऊपर, किसकी कॉस्ट पे? environment की कॉस्ट पे। प्रॉपर इम्प्लीमेंटेशन नहीं होता है रूल्स और गाइडलाइंस का। इम्पैक्ट क्या क्या होते हैं इसके? नेगेटिव इम्पैक्ट होते हैं ह्यूमन लाइफ के ऊपर। वल्नरेबल कंडीशंस बन जाती हैं फ्लोरा एंड फ्यूना के लिए, स्पेशली वेस्टर्न घाट के अंदर देखने को मिला है रिसेंटली। यूज इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन होता है, जैसे कि पोल्यूशन हो जाता है एयर में, सॉइल में, वाटर में और भी काफ़ी सारी चीज़ों में। इससे डिजास्टर लाइक सिचुएशन भी क्रिएट हो सकती है, जैसे फ्लड आ सकता है, सूखा पड़ सकता है, सुनामी हो सकती है और भी ऐसे काफ़ी सारे हैं। कुछ एग्जांपल्स भी देख सकते हैं हम, जैसे कि उत्तराखंड में एक पावर प्लांट लगाया जा रहा था, वहाँ पे काफ़ी सारे लोगों की मौत हो गई थी फ्लड आने की वजह से। और ऐसे ही हैदराबाद के अंदर भी फ्लड आई है और भी काफ़ी सारे लोस्ट होते हैं, ह्यूमन लाइफ को भी लोस्ट होते हैं वॉयलेशन होने की वजह से रूल्स की। जैसे कि हमने भोपाल गैस ट्रेजडी देखी थी 1984 के अंदर, उसके अंदर रूल्स एंड रेगुलेशंस को अच्छे से फॉलो नहीं किया गया था, जिसकी वजह से काफ़ी सारे लोगों की जान चली गई थी। यमुना रिवर ने भी अपना हैबिटेट खो दिया है और हम देख सकते हैं कि 80% जो इंडियन की रिवर है उन्होंने उन्होंने अपना हैबिटेट खो दिया है और वो सीवियरली पॉल्यूटेड हो चुकी हैं। 1.5 मिलियन चिल्ड्रंस की डेथ हो जाती है डायरिया डायरिया की वजह से। रूल्स एंड रेगुलेशंस को इग्नोर करने की वजह से एयर पोल्यूशन क्रिएट होता है, जो कि हेल्थ के ऊपर, ह्यूमन हेल्थ के ऊपर बहुत ही ज़्यादा सीवियर इम्पैक्ट पड़ता है। 2019 में स्टडी की गई थी, उसके अंदर वर्ल्ड की 31 सिटीज़ के अंदर में से 21 इंडियन सिटीज़ थी। क्या आप बता सकते हैं कि रिसेंट डेटा के अकॉर्डिंग क्या है ये सिचुएशन? इंडियन सिटीज़ के अंदर 2 मिलियन लोग हैं वो प्री मैच्योर डेथ का शिकार हो रहे हैं हर साल इस एयर पोल्यूशन की वजह से। government ने क्या क्या इनिशिएटिव्स लिए हैं? एनजीटी की स्थापना की है 2010 में। क्या आप बता सकते हैं इससे पहले दो और देशों ने स्थापना की थी एनजीटी की, वो कौन है?
एयर पोल्यूशन को रोकने के लिए 1981 में एक्ट लाया गया था। हजार्डस वेस्ट मैनेजमेंट 1989 में लेकर आया गया था। स्वच्छ भारत मिशन अभियान लॉन्च किया गया था। नमामि गंगे प्रोग्राम लॉन्च किया गया था। वाटर का एक्ट लेकर आए थे वाटर को कंजर्व करने के लिए 1974 में। इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट है वो 1986 में लेकर आया गया था। ग्रीन स्किन डेवलपमेंट प्रोग्राम भी लॉन्च किया गया है। कैंपा जो 2016 में लॉन्च किया गया था, compensatory afforestation fund act. National comprehensive action plan 2019 में बनाया गया था और ताकि इंडिया को एयर पोल्यूशन फ्री बनाया जा सके। और एन पी सी सी भी लॉन्च किया है, वो क्या है हम इसके बारे में पहले भी दो बार डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन एक बार फिर से रिवीजन हो जाएगा आपका। नेशनल सोलर मिशन है इसके अंदर, फिर है इनहेंस एनर्जी और एफिशिएंसी, फिर है सस्टेनेबल हैबिटेट्स, फिर नेशनल वाटर मिशन है, फिर ग्रीन इंडिया के लिए बनाया गया है, फिर हिमालयन इकोसिस्टम को सेव करने के लिए बनाया गया है, फिर है नॉलेज क्लाइमेट चेंज के बारे में, फिर सस्टेनेबल एग्रीकल्चर को बनाने की भी कोशिश की जा रही है। हमारे वे फॉरवर्ड क्या होगा, government को आइडेंटिफाई करनी होगी और अकाउंटेबिलिटी बनानी होगी इन्वायरमेंटल Regulators की। अगर कोई भी प्रॉब्लम होती है तो उनको अकाउंटेबल ठहराया जाएगा। सिर्फ रूल्स एंड गाइडलाइंस बनाने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि उन्हें अच्छे से इम्प्लीमेंट भी करना चाहिए ताकि हम environment को प्रोटेक्ट कर सकें। government को प्रमोट करना होगा environment फ्रेंडली चीज़ों को, जैसे कि हम solar energy, electric vehicles, thermal hydro power projects, nuclear energy और इको फ्रेंडली चीज़ जैसे और भी काफ़ी सारी होती हैं, जैसे कि प्लास्टिक का यूज़ ना करके हम ऐसी चीज़ें यूज़ कर सकते हैं जो कि इको फ्रेंडली हों। फिर हम केरला और हिमाचल जो सस्टेन, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के अंदर सबसे ज़्यादा स्कोर कर रहे हैं, उन्हें प्रमोट करना चाहिए और पूरे देश के अंदर उनका मॉडल इम्प्लीमेंट करना चाहिए। कोलकाता का आइडिया भी अच्छा है, जो टायर पार्क बनाने का है, वेस्ट से आर्ट बनाने का है, वो भी अच्छा है, वो भी नेशनल लेवल पे इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। क्योंकि टायर्स क्या होते हैं, उन्हें एक बार अगर हमने टायर्स को यूज़ कर लिया तो उससे हम दोबारा कुछ नहीं बना सकते हैं। यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम है टायर्स के साथ में, इसलिए टायर पार्क बनाया गया है। क्योंकि काफ़ी बार क्या होता है कि टायर्स के अंदर पानी भर जाता है और वहाँ से मच्छर पैदा होते हैं और फिर उनसे मलेरिया और काफ़ी सारी और डिजीज़ भी देखने को मिलती हैं। फिर हम क्या कर सकते हैं, फॉर्मेशन करना होगा एक इंडिपेंडेंट बॉडी का, ताकि वो अच्छे से आइडेंटिफाई कर सकें और कंपनीज भी इसे इम्प्लीमेंट करें। प्रॉपर इम्प्लीमेंटेशन करना होगा सभी स्कीम्स का और उन्हें साथ ही साथ अच्छे से मॉनिटर भी करना होगा कि उनकी इम्प्लीमेंटेशन प्रोसेस कैसी चल रही है। इससे हम करप्शन को भी घटा पाएंगे। हमारा कंक्लूजन क्या होगा, कंक्लूड करने के लिए हम कह सकते हैं कि government है वो लोगों के द्वारा चुनी गई है और अगर वो वैल्यू देगी नेचर को और सेव करने की कोशिश करेगी तो वो बाकी सबके लिए एक एग्जाम्पल होगा और बाकी सभी उसे फॉलो करेंगे। उसे इंश्योर करना होगा कि government की environment है वो बहुत ही ज़्यादा प्रीसियस है हमारे लिए, बहुत ही ज़्यादा मूल्यवान है और उसे प्रिजर्व करने की ज़रूरत है। उसके लिए हमें एक्सपर्ट को Regulators बनाना होगा ताकि वो environment के फेवर में डिसीजन लें और government भी वैल्यू दे environment को। इससे हम क्या कर सकते हैं, एस डी जी थर्टीन है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल थर्टीन, क्लाइमेट एक्शन, उसे भी अचीव कर पाएंगे। So this is today. Thank you for listening. Don't forget to like, share and subscribe. Also provide your suggestions.